अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं Saliha Designer, आपको अपने यूट्यूब चैनल पर वेलकम करती हूं। आज मैं आपको साइड प्लेटेड कुर्ती की कटिंग और स्टिचिंग करना बहुत आसान तरीके से सिखाऊंगी। इसके लिए हम two and half metre fabric use करेंगे। व्यूअर्स जी, हमने सेंटर लेस ली है जो बॉर्डर और बाजू में एडजस्ट करेंगे। सबसे पहले हम इस कपड़े को खोलेंगे। कुर्ती के दामन की चौड़ाई हम 31 इंच रखेंगे और कट लगा लेंगे। साइड से जो कपड़ा बचेगा इस पर हमने पिनटेक्स डालनी है जो हम बाजू और घेर में एडजस्ट करेंगे। व्यूअर्स, ये कपड़े की चौड़ाई और लंबाई को हमने अलग कर लिया है। ये देखें, चौड़ाई को हमने फोल्ड किया है। कुर्ती की लेंथ हमने 33 इंच तैयार करनी है। 2 इंच एक्स्ट्रा रखते हुए सिलाई और कटिंग के मार्जिन के लिए हमने 35 इंच पर इस कुर्ती की लेंथ को अलग कर लिया है। अब ऊपर से साइड पिनटेक्स डालने के लिए हम 12 इंच पर निशान लगाएंगे। व्यूअर्स, ये मैं 10 से 12 साल तक की बच्ची के लिए बना रही हूँ। अगर आप ये 15 से 20-25 साल तक की बच्चियों के लिए बनाना चाहें तो उसके लिए आपको 16 इंच पर निशान लगाना होगा। अब इसी निशान को पकड़ते हुए कपड़े को हम डबल करेंगे और आयरन की मदद से प्रेस कर लेंगे। इससे एक निशान बैठ जाएगा जिससे हमें पिनटेक्स डालने में और योक का साइज़ करने में आसानी रहेगी। ये देखें, नीचे निशान आ चुका है। अब ऊपर की तरफ से हमने 4 इंच पर निशान लगाना है। मैंने ये बोट शेप नेक तैयार करना है। अगर सिंपल हम लेडीज़ के लिए भी जो नेक तैयार करते हैं वो 3 इंच और टू, टू पॉइंट पर नेक तैयार होता है, तो उसके लिए भी आपको 4 इंच पर ही निशान लगाना होगा। अगर आप लेडीज़ के लिए बनाना चाहें तो 4 इंच पर, मैं ये बच्ची के लिए बना रही हूँ तो तब भी मैं 4 इंच पर ये निशान लगाऊंगी क्योंकि मैंने बोट शेप में ये नेक तैयार करना है। ये देखें, पहले मैंने पेंसिल की हेल्प से निशान लगाया है। मुझे लगा कि पेंसिल से नज़र नहीं आ रहा तो चौक मैंने यूज़ किया है। अब इंची टेप को यहाँ रखते हुए 3 इंच पर एक निशान लगाएंगे। दूसरा निशान हम वन एंड हाफ इंच यानी 1.5 इंच पर लगाएंगे। अब नीचे की साइड भी हम ऐसे ही करेंगे। एक निशान हम वन एंड हाफ इंच पर, दूसरा निशान हम 3 इंच पर लगाएंगे। बस जो ऊपर की तरफ हमने निशान लगाए हैं, कैंची की हेल्प से हम कट लगा लेंगे। हमारा फ्रंट और बैक दोनों पर ये कट आ जाएंगे तो निशान लगाने में आसानी रहेगी। इन निशानों को मिलाते हुए हम लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अगर आपको इस वीडियो में कुछ भी सीखने को मिले तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। बस अब बैक पार्ट को हटाएंगे। ये देखें, ऊपर की तरफ से हमने कट लगाए हैं, नीचे की साइड से फिर वही सेम तरीका 3 इंच पर निशान लगाना है, एक निशान वन एंड हाफ इंच पर। अब अगर आप चाहें तो ऊपर जो कट लगाए हैं यहाँ पर भी निशान लगा सकते हैं। ऊपर वाले कट और नीचे वाले नीचे वाले निशान को आपस में मिलाते हुए हम लाइन ड्रॉ करेंगे।
कटिंग और स्टिचिंग के बेहतरीन वीडियोस के लिए आप मेरे चैनल Saliha Designer को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि हर नए आने वाली वीडियो आपके पास पहुंचे। ये निशान हमने दोनों साइडों से लगा लिए हैं। अब हमने यहाँ पर प्लेटें डालनी हैं। तो बस प्लेटें डालते हुए मैं आपको ये तरीका भी बताती चलूँ, आप इंची टेप की हेल्प से सेंटर पॉइंट पे इंची टेप रखते हुए इस तरह साइज़ कर सकते हैं और साथ ही ये प्लेटें डाल सकते हैं। यहाँ पर सिलाई को हम पक्का करेंगे। अब ऐसे ही दूसरे कट को पकड़ना है और एंड से इस निशान को पकड़ते हुए दूसरी प्लेट हम डालेंगे। इस प्लेट को हम सेंटर पॉइंट वाली साइड पे रखेंगे और फिर से देखें वन एंड हाफ इंच का गैप देखना है और सिलाई लगाना स्टार्ट करनी है। यहाँ से भी एंड हम इसी तरह करेंगे, वन एंड हाफ इंच का गैप देखते हुए और सिलाई को पक्का कर लेंगे। व्यूअर्स, ये मैं आपकी आसानी के लिए मैंने चौक यूज़ किए हैं। अगर आप पेंसिल यूज़ करेंगे तो वो ज़्यादा बेस्ट रहेगा। इसी तरह आपको इंची टेप का साइज़ भी नहीं करना पड़ेगा और इजीली आप ये सिलाई लगा लेंगे। ये मैंने आपको वाज़ेह तौर पर दिखाने के लिए चाक को यूज़ किया है। ये देखें, फिर से वन एंड हाफ इंच का गैप देखना है और सिलाई को ख़त्म करना है। सेम इसी तरीके से बाकी प्लेटें भी हम डाल लेंगे। ये देखें फ्रेंड्स, बहुत ही नीट तरीके से हमारी ये प्लेटें डली हैं और सेम गैप है इसका। व्यूअर्स, ये दोनों साइडों से हमने प्लेटें डाल ली हैं। अब सेंटर से पकड़ते हुए इस तरह हम कपड़े को फोल्ड करते हुए रखेंगे और इसकी कटिंग करेंगे। बैक पार्ट को भी हमने इसी तरह इसके ऊपर बिछा लिया है। तीरे का साइज़ हमने 12 इंच तैयार करना है तो इसका हाफ सिक्स इंच होगा। हाफ इंच सिलाई का मार्जिन रखेंगे और निशान लगाएंगे। तीरे की डाउन कटिंग के लिए इंची टेप को तिरछा रखते हुए निशान लगाया है। अब इंची टेप को इसी तिरछे निशान पे रखते हुए सिक्स इंच पर निशान लगाएंगे, जितना कि हमारा तीरे का साइज़ था, और राउंड शेप देंगे। चेस्ट हमने सिक्सटीन एंड हाफ इंच तैयार करनी है, एट इंच और टू पॉइंट पर निशान लगाना है। फिटिंग की गुलाई देने के लिए फोर एंड हाफ इंच पर निशान लगाएंगे। फिटिंग हमने फिफ्टीन इंच तैयार करनी है तो इसका half seven and half inch पर निशान लगाएंगे। आप अपनी चॉइस के मुताबिक फिटिंग तैयार कर सकते हैं। अब हम इस तरह शेप देते हुए निशान लगा लेंगे। अब कटिंग का मार्जिन रखते हुए दूसरा निशान लगाएंगे। इसी निशान पर हमने कटिंग करनी है। कटिंग और स्टिचिंग की बेहतरीन वीडियोस के लिए आप मेरे चैनल Saliha Designer को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि हर नए आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे। बाजू की कटिंग की वीडियो मैं नहीं दिखाऊंगी क्योंकि वीडियो की लेंथ ज़्यादा हो जाती है। अगर आप में से कोई सीखना चाहे तो ऑलरेडी मेरे चैनल में बाजू की कटिंग की वीडियो मौजूद है, आप देख सकते हैं। फ्रंट आर्म होल की कटिंग के लिए इस तरह निशान लगाते हुए हम कटिंग करेंगे।
व्यूअर्स, अब फ्रंट बैक को एक साइड पे करते हुए फ्रंट के गले पर हमने फ्रिल लगानी है, तो उसके लिए हम इस तरह फैब्रिक को रेम में रखेंगे और कटिंग करेंगे फ्रिल तैयार करने के लिए। आप इसका मार्जिन टू इंच या टू एंड हाफ इंच भी रख सकते हैं, ये आपकी अपनी चॉइस है। अब एंड से हम इसे राउंड शेप देंगे और शुरू में हम इसे सीधा कट कर लेंगे। व्यूअर्स, गले की चौड़ाई के लिए हम थ्री इंच और टू पॉइंट पर निशान लगाएंगे। गले की डीप लेंथ के लिए भी हम थ्री इंच पर निशान लगाएंगे। अब इन दोनों निशानों को आपस में मिलाते हुए हम लाइन ड्रा कर लेंगे और कटिंग करेंगे। बैक गले की चौड़ाई सेम रखेंगे, डीप लेंथ के लिए एक इंच हम कम करेंगे। ये बैक गले की कटिंग भी हमने कर ली है। अब इस फ्रिल को रेडी करना है, तो इसके लिए हम बारीक सिलाई लगाएंगे। व्यूअर्स, ये साइड से जो कपड़ा बचा था इससे हमने पिनटेक्स डालनी है, तो ये घेर और बाजों के लिए पिनटेक्स को रेडी करेंगे। एक स्केल की हेल्प से हमने इस तरह तिरछे निशान ड्रा करने हैं। अगर आप चाहें तो ये वन एंड हाफ इंच का गैप रखते हुए भी ये निशान लगा सकते हैं। ये देखें, इस तरह निशान लगाएं और तिरछी लाइन ड्रा कर लें। सेम इसी तरीके से बाकी लाइन भी हम ड्रा कर लेंगे। और ये बारीक सिलाई हमने फ्रिल पर लगा ली है और गैदरिंग के लिए बड़ी चाल करते हुए भी सिलाई लगाई है। इस तरह गैदरिंग करते हुए इसे तैयार कर लेंगे। व्यूअर्स, ये गले के अंदर वाले पार्ट को हमने संभाल के रखा है, इसे हम सीधी साइड पर प्रेस करेंगे। इस प्रेस किए हुए गले के साथ साथ से हम इस तरह पेंसिल की हेल्प से निशान लगा लेंगे। इसी निशान पर हमने फ्रिल लगानी है और एक साइड से बेल्ट को अटैच करना है। अब इसे उतार लेंगे। ये देखें, लाइन ड्रा हो चुकी है। अब यहाँ इस गले को भी हम इसी तरह प्रेस करते हुए अंदर वाले पार्ट को हटाएंगे। इन दोनों सिरों को आपस में मिलाते हुए प्रेस करेंगे और सेंटर पॉइंट बनाते हुए कट लगा लेंगे। थ्री इंच के गैप से यहाँ पर हमने निशान लगाने हैं क्योंकि यहाँ से बेल्ट अटैच करनी है। इस बेल्ट की चौड़ाई थ्री एंड हाफ इंच है, इसकी लेंथ सिक्सटीन इंच है। यहाँ वी शेप में कट करेंगे और इसे रेडी कर लेंगे। अब इसी निशान के ऊपर हमने फ्रिल को रखते हुए सिलाई लगानी है। फ्रिल का जो आगे की तरफ से मार्जिन है वो आगे ही रहेगा, जहाँ पर हमारा निशान लगा हुआ था इसी निशान पर हमने सिलाई लगा लेनी है। व्यूअर्स, ये फ्रिल को इसी निशान पर हमने अटैच कर लिया है। अब थ्री इंच पर जो निशान लगाया था यहाँ पर बेल्ट को रखना है और स्टिच कर लेना है।
अब इसी के ऊपर हम इस रेडी किए हुए गले को रखेंगे और गले के पास पास से सिलाई लगा लेंगे। पहले हम ये सिलाई सेंटर में लगाएंगे। ये देखें, इससे गला हमारा टेढ़ा नहीं होगा। फ्रिल को चेक करते हुए क्या ये हमारी फ्रिल अंदर की तरफ है जहाँ पर ये सिलाई आएगी, इस तरह हमने सिलाई लगा लेनी है। ऐसे ही अब दूसरे हाफ हिस्से पर भी सिलाई लगाते हुए अंदर वाले फैब्रिक को हम कट कर लेंगे और इस गले को पलटते हुए बारीक किनारे की हम सिलाई लगाएंगे। ये देखें, सिलाई हमने लगा ली है। बहुत ही प्यारा हमारा गला तैयार हो चुका है। अब हम शोल्डर की सिलाई लगाएंगे। बैक गले को भी रेडी किया है। बैक गले की इस स्ट्रिप को आगे की तरफ रखेंगे, ये देखें, और फ्रंट गले की स्ट्रिप को हमने ऑलरेडी फोल्ड किया हुआ है जब सिलाई लगाई थी किनारे की। ये शोल्डर की सिलाई लगाते हुए बैक गले की स्ट्रिप को इस तरह हम फोल्ड करेंगे और नीट करते हुए बैक गले की सिलाई लगा लेंगे। ये देखें फ्रेंड्स, ये हमने बहुत ही नीट तरीके से बैक गले की सिलाई लगा ली है। अब हम फिटिंग की सिलाई लगाएंगे और यहाँ पर पिन टेक्स डाल लेंगे। बहुत ही आसान तरीके से इस तरह जब हम निशान लगाएंगे तो पिन टेक्स डल जाएंगी सेम साइज़ के मुताबिक। ये देखिए फ्रेंड्स, ये पिन टेक्स डालते हुए इस फैब्रिक को हम डबल करेंगे और सेंटर से कट करते हुए एक हिस्सा बाजुओं पर लगाएंगे और एक हिस्सा दामन पर इस तरह रखते हुए निशान लगा लेंगे। अब इसी निशान के साथ साथ हम कटिंग करेंगे, हाफ इंच मार्जिन रखते हुए। इसकी साइड से हमने फैब्रिक को धेड़ लिया था। अब यहाँ पर लेस को रखते हुए लेस की सीधी साइड कुर्ती की सीधी साइड के साथ अटैच है, ऊपर वाला हिस्सा उल्टा है। व्यूअर्स, ये लेस लगाते हुए इस बॉर्डर को हम अटैच करेंगे, साथ ही बाजुओं को रेडी कर लेंगे। अब मैं आपको ये कुर्ती कंप्लीट करके दिखाऊंगी। ये देखें फ्रेंड्स, ये कुर्ती को हमने कंप्लीट कर लिया है। बहुत ही खूबसूरत ये कुर्ती तैयार हुई है। I hope कि आपको वीडियो पसंद आएगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, फ्रेंड्स को शेयर करें। मेरे चैनल Saliha Designer को सब्सक्राइब करते हुए आल पर क्लिक करें। इससे हर नए आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचेगा। अब तक के लिए इतना ही, नई वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।